तो partnership में एक new sharing ratio calculate करना पड़ता है उसके बारे में समझा रहा हूँ तो पहली बात तो sharing ratio क्या होता है फिर आते हैं new sharing ratio पे भी जिन बच्चों का मेरे उपर focus नहीं है पूरी तरद है focus यहां होना चाहिए बेटा तो partners जो होते न वो आपस में एक sharing ratio decide करते हैं और उसी ratio में वो profit या last जो भी होता वो distribute करते हैं हर साल जो भी profit होगा वो एक specified ratio में distribute होगा और वो share वो ratio partners मिल के decide करते हैं अगर last हुआ उसी ratio में bear करेंगे से दो friends ने मिलके business शुरू किया partnership में दोनों ने सोचा कि भाई जो भी profit होगा अपन तो equally बाटेंगे दोनों ने मिलके यह decide किया है जो भी profit होगा equally divided कि last होगा तो हम equally वियर करेंगे यानि कि उनका sharing ratio होगया equal equal का मतलब one is to one ठीक कोई और ratio भी हो सकता था दो partner से उनोंने मिलके decide किया कि हर साल जो भी property है last होगा 70% first वाला partner रखे का 30% second वाला रखेगा 4 is to one हो सकता है 1 is to one हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो यानि कि partners आपस मिलकर agreement के through एक sharing ratio decide करते हैं और उस ratio में वो लोग profit या loss divide करते हैं हर साल और asper act ये rule भी है कि अगर partners ने आपस में मिलके ratio decide नहीं किया था rule कहते या कोई और region था जो भी था अगर decide नहीं किया था तो बाद में ऐसा नहीं होगा कि जिसने capital जादा लगाई तो उसको profit जादा दे दे ऐसा नहीं होगा law है ये किसे ने काम जादा किया तो profit उसको जादा दे तो ये ऐसा कोई rule नहीं कोई criteria नहीं चलेगा जो profit last है वो equally ही divide होगा अगर उन्होंने agreement नहीं किया था आपस में मिलके decide नहीं किया था तो तो फिर equally divide होगा तो sharing ratio क्या होता है समझ में आ गया सबी को एक ratio जिसमे profit या loss जो भी होगा वो सबी के बीच divide होगा ये sharing ratio change होता रहता है usually कब-कब change होता है उसके बारे में बात कर रहे हैं usually कब change होता है तो usually तीन occasions में change होता है एक तो जब कोई नया partner business में admit होता है जब कोई नया partner business में आता है न तो उस समय sharing ratio change हो जाता है on admission of a partner थी दूसरा कोई चला जाये तो on retirement or death of a partner तीसरा on agreement क्या मतलब है समझा रहा हूं on admission of a partner ratio क्यों change होता रहा हूं अब कोई नया partner business में आएगा तो अभी तक तो profit old partners में divide होता था अब नये को भी देना पड़ेगा अब नये को भी देना पड़ेगा तो फिर से नसाहित करोगे तीनों का ratio क्या होगा चारों का ratio क्या होगा नये वाले को include करके ratio decide होगा अभी तक मान लो कि A और B दो partner थे और C इंटर हो रहा है तो अभी तक जो भी profit या last होता था वो A और B में जाता था अब C को भी देना है तो फिर decide करना पड़ेगा क्योंकि A और B अपने हिस्से में से कम करेंगे तब C को मिलेगा ratio change करना पड़ेगा retirement वाले case में ये होता है कि मान लो कि A और B और C मान लो तीन partner है और C retire हो गया तो अभी तक जो profit या last तीन में जाता था अब दो में ही जाएगा ratio change करना पड़ेगा या फिर ऐसा नहीं है कोई आया नहीं कोई गया नहीं लेकिन आपस में मिलके कुछ उनकी planning है कि भाई ratio जो भी आज तक चला रहा है वो ठीक नहीं है आज तक तो equally divide करते थे पर उनमें से एक partner तो काम करता ही नहीं है इतने साल तक देख लिए हो profit equally divide किये जा रहे भी या नहीं होगा या नहीं चले गा इसा उसका ratio कम करना पड़ेगा उसने भी कहां भई मैं आई नहीं पाता हूँ यह तो कर दो भले कम तो ratio change करने कोई और region हो सकता है ratio change करने का तो ऐसे भी कई बार agreement के through ratio change हो जाता है तो इस हंसे new ratio कैसे calculate होता है वो हम समझेंगे और तीन case में समझेंगे जिनमें पहला case ले रहे है कि अगर कोई नया partner बिजनेस में इंटर हो रहा हो तो उस case में new ratio कैसे निकालेंगे ठीक तो सुनिएगा उसके लिए एक example ले रहे है एक example ले रहे है A and B are partner with sharing ratio of 3 to 2 they decided they decided that they decided to admit C as new partner with sharing ratio 1 upon 4 calculate new sharing ratio new ratio निकालना है तो यहाँ पे पहले यह बताओ कि old ratio दिया हुआ है कि नहीं तो old ratio between A and B का है जा दिया हुआ है 3 to 2 यहाँ पे नए partner का sharing ratio भी दिया हुआ है 1 fourth दिया है ना अगर old ratio A and B का जो दिया हुआ है 3 to 2 अगर नहीं दिया होता तो तो हम equal मान लेते हैं 1 is to 1 मान लेते हैं नए partner ratio देना ही पड़गा वो हमें कभी भी नी सोचना है कितना shares को देना है वो दे देंगे कभी directly कभी indirectly अभी यहां directly दिया हुआ indirectly कैसे दें वो भी आगे जबके समझात हुआ अब निकालना है यहां पे दो case चलते हैं case 1 नए partner को जो share मिलना है वो A देगा की B देगा अगर दोनों देंगे तो कोन कितना देगा कई बार यह दिया होता है और कई बार यह नहीं दिया होता है तो case 2 हो गए की नहीं फिर समझा रहा हूँ new sharing ratio निकालते हैं न तो उसमें दो case चलते हैं एक तो नए partner को जो share मिलना है वो A देगा की B देगा मत्तब कौन पार्टर देगा यह कोशन में दिया रहेगा यह दोनों देंगे जितने भी partner सब देंगे तो कौन कितना देगा वो दिया रहता है तो कई बाद नहीं दिया रहता है तो जब ना दिया हो उस case में ratio कैसे निकलता पहले वो case समझेंगे तो यहाँ पे नए partner को one fourth share देना है इस example में और one fourth A देगा की B देगा कौन देगा कितना देगा कुछ नहीं दिया हुआ कोशन में तो ऐसे में क्या करेंगे वो समझा रहा हूँ तो law यह है rule यह है कि उसको one fourth जो मिलेगा वो A और B दोनों देंगे और उनके sharing ratio में देंगे अगर कोई agreement नहीं हुआ था तो नए partner को जितना भी share दिया जाना है वो old partners उनके sharing ratio में देंगे बात फिर से repeat करेंगे नए partner को जो भी sharing ratio मिलना है उसमें से कौनसा partner कौनसा old partner कितना देगा अगर agreement नहीं है तो वो लोग देंगे जरूर पर उनके old ratio में देंगे तो C को one fourth share मिलना है यह A और B देंगे A और B का old ratio three to two है तो one fourth three to two में divide होगा जितना जितना आएगा उतना उतना A और B C को देंगे one fourth को three to two याने old ratio में divide करेंगे जितना जितना आएगा उतना उतना A और B C को देंगे उतना उतना A और B ने sacrifice किया किया उतना उतना A और B ने सरंडर किया और जितना उन्हें सेक्रिफाइस किया है याने जितना उन्हें सरंडर किया है वो उनके रेशो में से माइनस हो जाएगा जितना उन्हें सेक्रिफाइस किया जितना उसी को देंगे वो उनके रेशो में से माइनस हो जाएगा जो उनके पास बचेगा जितना A के पास बचेगा जितना B के पास बचेगा वही उनका new sharing ratio हो जाएगा ठीक तो करके देखते हैं सबसे पहले A कितना sacrifice करेगा याने A कितना surrender करेगा याने A कितना देगा तो A sacrifice A gives, A sacrifice A surrender, जो लिखो A की बात है A sacrifice equal to C को मिलना है 1 fourth और 1 fourth का 3 fourth A देगा 1 fourth का 3 fifth 1 fourth का 3 fifth A देगा 1 fourth मालो में कहां से आया 3 fifth के कहां से आया वो बता रहा हूं A और B का ratio 3 to 2 है 3 to 2 का मतलब 3 और 2 का total 5 मतलब A का ratio 3 upon 5 है तो B का ratio 2 upon 5 है ठीक, तो 1 by 4 का 3 fifth कितना होता वो निकाल रहे हैं 1 fourth का 3 fifth कितना होता निकाल रहे हैं तो उसके लिए multiply करना पड़ता है और multiply में numerator numerator multiply हो जाते तो denominator denominator multiply हो जाते denominator same है कि नहीं यह नहीं देखा जाता है तो 1 into 3 3 upon में 4 into 5 20 तो A 3 by 20 C को दे देगा अब आगे क्या लिखना चाहिए तो B वी सेक्टिफाइड इक्वल टू एक बटा है एक में बटा कुई बच्चे बोले फोन नहीं देख रहे हैं दूर तक अब ठीक है तो B सेक्रिफाइड इक्वल टू 1 बाइ 4 इंटू 2 बाइ 5 इक्वल टू कितना आएगा 2 अपान 20 तो A C को कितना देखा B कितना देखा वो आगया अब जो A ने C को दिया वो A में से माइनस कर देते जो B काई B में से मैनस कर दे तो जो उनके माँ बच्टेगा वही उनका न्यू रेशियो हो जाएगा A के पास पहले रेशियो था 3 बाइ 5 पहले था माइनस 3 बाइ 20 दे दिया जो उपर भी निकाला है हमने तो A के पास क्या बचा सबको आता है केलकुलेट करने सबको केलकुलेट करने आता है तो यहाँ पे जब माइनस या प्लेस करते हैं तो डेनॉमिनेटर सेम होना चाहिए नहीं तो फिर L-C-M लेना पड़ेगा यहाँ पर 3 बाइ 5 इसका डेनॉमिनेटर है 5 3 बाइ 20 इसका डेनॉमिनेटर है 20 जब माइनस या प्लस करते है मैल्टिप्लाय में नहीं माइनस या प्लस में डेनॉमिनेटर सेम होना चाहिए नहीं है तो LCM लेना पड़ेगा तो LCM कैसे लेंगे वो बताने जा रहा था 3 by 5 का denominator है 5 3 by 20 का denominator है 25 और 20 मतब सेम नहीं है तो LCM कैसे लेते हैं वो सुन लो जो दोनों का denominator है न उनमें biggest कौन सा है जितने भी denominator उनमें biggest किता है यहाँ पर 20 है 20-20 टेबल में तो आता ही होगा क्या 25 के टेबल में भी आता है तो हम LCM 20 ले लेंगे 5 और 20 डिनाम्टर है इसमें जो बड़ा वला है वो 20 है और 25 और 20 दोनों के टेबल में आता है तो इसको हम denominator में ले लेंगे उमें LCM निकालना नहीं सिखा रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा ही पीशे के लास पजाना पड़ जाएगा अगर ये दोनों denominator एक दूसरे की टेबल में नहीं आ रहा होते तो फिर दोनों का multiply करके जो आता हम उस कोट ले लेते है LCM में जैसे अगर denominator 7 and 8 होता तो 7 की टेबल में 8 नहीं आता है 8 की टेबल में 7 नहीं आता है तो फिर 7 into 8 56 LCM लेना पड़ता है फिलाल 5 और 20 है तो मैं LCM कितना लूँ यह 20 ले लिया यह 20 ले लिया मैंने ठीके अब 20 को 5 से डिवाइड कर लेते हैं पहले वाले के denominator से 20 को 5 से डिवाइड किया तो 4 फिर numerator से multiply 12 तो 12 minus 20 को 20 से डिवाइड किया 1 1 को 20 numerator से 3 से multiply किया 3 फाइनली अंसर क्या आएगा 12 मार्ट तो कितना था 12 minus 3 तो कितना आएगा 9 upon 20 यह आगा एक रीट सबी जने सबी जने एक रीट अगली बात में बात में चलूँगा एक प्रटली बात को रोग दिया फिर से मैंने बीपी के कुछ फेस पढ़े ध्यान देके सुनो देटो बेटा जब तक आप लोग नहीं बोलोंगे मैं तो कोई भगवान थो नहीं नहीं समझे आ जागा कि आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है मैं कौन साथ को बोलना है कि किसी बात में से पूछोंगे आपको फिर स्टेंडर की बात नहीं आ दी तो भी पूछो मैं कहा मना कर रहा हूं सिखा दिया देख लो बच्चे ने इशारा किया नहीं आता माइनस करने में को तो मैंने किसी को बताया कि किसने मैं इसे बोला जिसने भी का मैंने बता दिया तो आप इशारह में बता तो पड़ोसी को नहीं मालों पड़े तो भी चलेगा लेकि बोलना तो आपको पड़ेगा भाई एगरीट उम्मीद करूं सबी से चले तो हाँ बेटा मैं आ रहूं न अभी उस पर आँगा न अभी आई रहूं तो पहले तो एक बास सुन लो जब भी कोई बच्चा कोई कोशन पूशे तो मैं बता जूँगा में को नहीं आता है तो फिर तुम लोग सौब मिलके उसको बताना पर अगर मेर से पूशे रहा तुम लोग उसको अंसर दिये जा रहे हैं तो दो मतलब होते हैं पहला सर को आता नहीं इसलिए अपन बता जेते हैं तो दूसरा नहीं बताओंगा पीस न्यू शेयर इक्वल टू बाए फाई माइनस टू अपन ट्वंटी तो यहां पे एल्सी में ले लेता हूं ट्वंटी यह ले लिया सबस्छा अब यहां पे है 20 को 5 से ज्वाईड किया 4, 4 को 2 से मतलब यह Murator से मुलिय किया 1 Is 2 माइनस 20 को ट्वंटी को 2 सबस्टाइग किया 1, 1 इंस टू मतलब 2 जिन बच्चों का फोकस यहां से हड़ चुका है उन दो तीन बच्चों के लिए तो मैंने यहां पर एस न्यू शेयर लिखा बीस न्यू शेयर लिखा लेकिन सीस न्यू शेयर नहीं लिखा इसलिए वह इसलिए बड़ा सबको आगया ठीक है लिए कि दो तीन बच्चे तो है ना उनको भी तो पता हूं फिर यह भी तो पता चले कि मेरे को भी आता है कि नियाब सोने बता दिया तो इसलिए कि यहां पर अगर मैंने सीस न्यू शेयर लिखा मतल सी का ओल्ड रेशयो भी कुछ था और ये न्यू है जबेशी तो नएया पार्ट तेरे ले उसका कोई ओल्ड रेशयो था ही नहीं यही इसका फैइनल रेशयो है तो न्यू रेशयो नहीं लिखेंगे और नया पार्ट तो शेयर कैलकुलूant नहीं करना हो तो दिया हुआ हुआ है तो 1 by 4 तो नया रेशो आ चुका है नया रेशो है 9 by 20 6 by 20 and 1 by 4 नया रेशो आ चुका है हमारा लेकिन लेकिन तीनों का denominator सेम नहीं है वो सेम करना है क्यों करना है उस पर इतना बार में दे रहा हूँ और अगर पड़ोसी ने दे दिया तो समझ जाना वो अपने आपको ज़्यादा समार समझता है इसने में बाद में देना चाहता हूँ वो पहले देकर इसको डिस्टरब करना चाहता है कोई रीजन होगा ना मैं इतने sentence बोल रहा हूँ लेकिन वो sentence नहीं बोल रहा हूँ कि क्यों करना चाहिए तो कोई तो रीजन होगा न तो C का अभी नया रिशो आ चुका है लेकिन तीनों का denominator सेम नहीं है वो सेम होना चाहिए तो दो का है 20 और तीसरे का denominator है 4 इन दोनों में बड़ा कौन सा है 20 तो 20, 20 की डेबल में तो आता ही होगा क्या 4 की डेबल में भी आता है अगर 4 की डेबल में भी आता है तो भी हम देनों का तीनों को ही 20 बना देते और अगर नहीं होता तो दोनों को मल्टिप्राय करके वो देनों के बनाते हम तो तो हमको यहां पे जो C का denominator 4 है, उसको 20 बनाना है, 4 को 20 बनाना है, तो 20 अपन 4 करेंगे, 20 अपन 4 किया, तो कितना आया, 5, तो into 5 अपन 5, ऐसा करने से 5 अपन 20 आ गया, तो इसका मतलब C का ratio पहले 1 by 4 था और 5 by 20 होगया, चेंज होगया, ऐसा नहीं है, ratio चेंज नहीं हुआ, ratio वहीं का वहीं है, 1 by 4 और 5 by 20 एक ही चीज होती है, लिखने का तरीका दिर्ब बदला हुआ है, इसी भी value में into 1 by 4 कर लो, या इसी भी value में 5 by 20 कर लो, अंसर सेम ही आएगा, 1 by 4 और 5 by 20 अलग नहीं, सेम है, हमको denominator सेम करना था, इसलिए हमने चेंज किया है, denominator सेम अगर है, अब बता रहा हूँ कि denominator सेम क्यों किया, अगर denominator सेम है, तो उसके बाल हम कुछ ऐसे करके new ratio लिख सकते, new sharing ratio equal to, अगर numerator सेम हैं तो, अगर numerator सेम हैं तो, अगर numerator सेम हैं, सबी सबी क्या सेम हैं, तो उसको हटाया जा सकता, नहीं परथा नहीं सकते, अगर हम उनको नहीं बदलते, तो हमको ये बोलना पढ़ता, ratio है, 9 by 20, 6 by 20, and 1 by 4, ऐसा बोलना पढ़ता, और तीनों का denominator सेम हो गया तो denominator हटाकर हम बोल सकते की ratio है 9-6-5 ये हेन का ratio शेम होने प्राटा आजा सकता था अब 9-6 और 5 ये तीनों किसी से कट सकते हैं क्या फिला नहीं कट सकते तो यही final answer है अगर कट सकते थे यह answer नहीं माना जाएगा काट के और divide करना पड़ेगा ये नहीं माना जागा अंसा कर सकता है तो agreed? अभी लोग agreed? ये हमने new ratio calculate किया इसी ratio को वापस से एक बार और निकालेंगे ये जो हमने ratio calculate किया है ये एक मितर से किया है नाम जो भी दे दो मैंने इसको first मितर नाम दे दिया इसको एक और मितर से करेंगे और क्यों करेंगे वो थोड़ी दिर बात बता हुआ लिए हम वापस से calculate कर रहे हैं second मितर से जिन बच्चों को दोनों मेंसे एक मितर समझ रहा जाएगी इसने समझ लेना तो कोई साभी sharing ratio हो दूसरी मैंसर समझा रहा हूँ new ratio निकालने के कोई साभी sharing ratio हो उसका total हमेशा one होता है total हमेशा one होता है जैसे यहाँ पर old ratio क्या था A और B का three to two मत्तब three by five and two by five three by five plus two by five five by five होता है याने one होता है जैसे new ratio आया है nine six five याने nine by six six by nine by twenty six by twenty five by twenty अगर तीनों को प्लस किया जाए तो twenty upon twenty मत्तब one आयेगा तो total ratio one होता है तो दूसरी मैसर की बात चल रही है अगर question में ये ना बताया हो कि नए पाट्रे को जो share मिलना है उसमें से कौन कितना देगा अगर ना बताया हो तो दूसरी मैसर जो बताने जा रहा हूँ वो भी apply हो सकती है repeat कर रहा हूँ नए पाट्रे को जो भी share मिलना है अगर question में ना बताया हो कि ओल्ड पाट्रे में से कौन कितना उसको देगा तो दूसरी मैसर भी apply हो सकती है तो इस बात का मतनर ये भी निकला कि अगर बताया हो कि कौन कितना देगा तो दूसरी मैसर वहाँ apply नहीं हो पाएगी वहाँ सिर्फ first ही apply होगी कौन कितना देगा ये नहीं बताया तो दूसरी मैसर भी लगा सकते हो और बता दिया तो दूसरी नहीं लगा पाऊंगे सिर्फ फश्टी लगा पाऊंगे और ये दोनों माइंड में रखना ही है क्योंकि आगे जल कि कब क्या लगाना उस से ही समझ में आएगा तो टोटल क्या होता हमेशा वन हमने क्या करा वन में से पहले तो वन फॉर्थ दे दिया सी को वन में से वन फॉर्थ सी को दे दिया वन फॉर्थ का मतलब क्या होता वो समझ लेना वन फॉर्थ का मतलब होता कि चार में से एक शेयर चार शेयर है उन में से एक शेयर उसको वन फॉर्थ बोलेंगे तू बाई 7 इसका मतब 7 में सिर्फ टू शियर फाई अपान 18 इसका होता है 18 में सिर्फ 5 शियर तो हमने 1 फोर्थ C को दे दिया चार में से 1 C को दे दिया तो बचा क्या चार में सिर्फ 3 इससे बच गये याने कितना बचा? 3-4 बच गया 3-4 बच गया ठीके? अब ये बचावा 3-4 A और B में डिवाइड हो जाएगा पहले तो C को जो देना पोटल में से C को निकाल के दे दिया अब तु तो ले जा अपना जो पचा ये A और B आपस में डिवाइड कर लेंगे तो पचा 3-4 A और B डिवाइड कर लेंगे तो A को जितना अब मिलेगा वो उसका नया रेशो होगा अगर अंसर सेम आएगा दोनों में तर से और दोनों सीखना जब जोड़ी कोगी इन दोनों के पैसिस पर अगली में बनेगे तो A निू शेर इकुआल टू 3 वाइ-4 A और B में डिवाइड होना है 3 वाइ-4 इन-2 3 वाइ-5 3 इस्टू 2 में डिवाइड करेंगे 3 इस्टू 2 के रेशो में डिवाइड करेंगे तो एक रेश्यो का आएगा multiply में denominator same करना ही जड़ोत नहीं होती है numerator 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 multiply कर लो denominator denominator multiply कर लो तो 3 इंटो 3 9 9 अपन 20 September 20 September 20 ठीके 20 new share equal to कोई बताओ कोई बताओ silent 8 बन एक में बिटा हाँ ओ गयब हो गया दूसरी में तर समझा रहा था तो वापस समझा रहा हूँ फार्म का टोटल रिश्यो कितना होता है 1 1 में से 1 फोर्थ सी को दे दो 1 फोर्थ ही क्यों दो कोश्चे में बोला हुआ है कि सी का share 1 फोर्थ रहेगा तो 1 फोर्थ सी को दे दिया तो क्या बचा 3 फोर्थ तो बचा हुआ रेश्यो A और B को मिलेगा और A और B का रेश्यो क्या है Old ratio क्या है 3 फोर्थ को A और B में 3 फोर्थ में डिवाइड करेंगे बचावा 3 फोर्थ A और B में 3 फोर्थ के रेश्यो में डिवाइड होगा अगरी हो तो A को कितना मिलेगा 3 फोर्थ इंटू 3 वाइफाई अब अगरीड अब अगरीड 20 न्यू शेयर 3 वाइफोर इंटू इंटू 2 वाइफाई तो क्या आएगा 6 अपन टुटि याएगा या आगया 6 अपन टुटि तो A का न्यू रेश्यो निकल गया B का न्यू रेश्यो निकल गया और C का तो वही रहेगा C का तो जो कोश्चन में दिया है वही रहेगा लेकिन इंटू 5 वाइफाई क्यों किया डिनॉमिडिटर सेम करने के लिए न्यू तो शेरिंग रेश्यो इकल टू 9 इस्टू 6 इस्टू 5 जा एगरीट सभी जने जा सभी जने एगरीट अब खुद कर सकते हो वो भी दोनों में तरसे तो एक कोश्चन सभी जने लिखे और वो कोश्चन दोनों में तरसे करके बताया एकडामपल नंबर है 2 you and our our partner PQ and are our partner with profit with profit sharing ratio with the प्रोफित शुन एड्स रस्त प्रजक्ट टो रस्त टोफिज टू थू रस्त टू टो टू एड्स अस्त नू पांडर ASMR फ्रूजए स्त टो थे ठेम रडिट टो टू एड़ रस्त टू टो टू टू ऑड्स दो टू छोला के पांडर्स investigation शेरिंग रेश्टो तो करके बताओ तो सबने कर लिया फ़र्ष मेथड में ऐसे करेंगे चेक खर लो फ़र्ष मेथड में आएगा पी सरंडर एक ही बात है जो भी लिखो तो भी चलेगा जैसा आपको सही लगता है तो पी सरंडर कितना पी है नहीं पाट्टर को 2 by 7 और उसमें से पी कितना देगा 3 by 6 देगा तो 2 by 7 इंटू 3 by 6 याने 6 अपाउन 42 क्या सब्सक्राइब 42 ठीके Q सरंडर एक्वल टू 2 अपाउन 7 इंटू 2 अपान 6 4 अपान 42 और सरंडर एक्वल टू 2 अपान 7 इंटू 1 अपान 6 2 अपान 42 क्या यहां तक सभी सभी एक एग्रीड सभी एग्रीड सभी एग्रीड सभी एग्रीड आक्री में जो बट्टो पीशे क्लाश रो सभी लोग एग्रीड तो अगले पिस्टेट इस न्यू शेयर इक्वल टू पी का पहले शेयर कितना था त्री पाई 6 था और उसमें से उसमें कितना सरंडर कर दिया दिया 6 पाय 42 सरंडर कर दिया तब यहां माइनस हो रहा है माइनस य प्लस में सेन्स देखना पड़ता ह। तो यहां पर लेना पड़ेगा 42 built रहेक है तो हमने 0 गोदैव लिया है 22 को 6 से डिवाइड किया 7uhan इंट्योघ्ए 21 माइनस 42 को 40 ते डिवाइड लिया 1, 1 into 6, 6 is तो किसना आया? 15 15 by 42 आया एक री हो? जिनको नहीं आया हो अगर किसी को तो अगला है Q new share equal to कोई बताओ? 2 by 6 minus 4 by 42 14 minus 4 upon 42 10 upon 42 जिनको अगर किसी को तो जिनको अगर किसी को तो R new share equal to 1 by 6 minus 2 upon 42 minus 2 upon 42 Lcm 42 ले लिया 42 ये लिखा? नहीं सर, 2 by 4 आया वापर सो हो गया तो 5 by 40 5 by 42 5 minus 7 minus 2 7 minus 2 तो आया का इजर? 5 upon 42 तो तो और नया पद्टर is S share equal to 2 by 7 अब पहले के तीनों का denominator 42 है तो S का भी denominator 42 लेके आएंगे 42 को 7 से डिवाइड किया 6 आया तो 6 से मल्टिप्टाई होगा 6 upon 6 तो क्या आएगा? 12 upon 42 आजाएगा याने की December 42 आएगा इसना लिखू? 12 upon 42 तो new sharing ratio क्या हो जाएगा? 15 इसना टेर इसना फाई इसना फाई इसना तूएगा चारों के चारों किसी टेवर में आते हैं? एई नी तो यही final मान लिया जाएगा चा सबी लोग agreed? या सबी लोग agreed? agreed? चले तो next मेरी इक्षा तो यह है कि जिसको ना आए वो सब की भीच में बोलने के लिए सब को आया पूरी ख्लास को आया होगा पोर मुझे नहीं आया तो में प्रह इने दो पूल दिया जgon यह है मुझे अच्छा लगा था पिश्टी बार जब एक ने अच्छा लगा था बर अगे अफिर समझ आ दो और ऐसा ही अच्छा लगता है तो method second second method में total ratio क्या होता है लेकिन second method सब जगा apply नहीं हो भाएगी नहें partner को जो share मिला है उसमें से कितना किसने दिया ये ना दिया हो उसी case में second में से लगा सकते है किसने कितना दिया अगर दिया हूँ है तो तो यह apply नहीं हो पाएगे तो 1 minus 2 by 7 क्या बचेगा 5 by 7 बचेगा agreed piece new share equal to 3 by 6 नहीं नहीं 5 by 7 into 3 by 6 क्या आएगा 15 by 42 आजाएगा piece new share equal to 5 by 7 into 2 by 6 10 by 42 10 by 42 arts new share 5 by 7 5 by 7 into 1 by 6 5 by 42 2 by 7 2 by 7 share equal to 2 by 7 तो ही denominator same करने के लिए into 6 by 6 तो आएगा 12 by 42 तो नूजी नूजी रिशेड़ी रिशेड़ी हो गया ओ अरे 15 by 9 जा हो जाएगा का एक गरीड सब जने का सभी लोग एक गरीड ध्यान देके सुनना बहुती अच्छी तरह सब जने ध्यान देके सुनना तो जैसे दो फ्रेंड से उन दोनों के पास तीन चपातियां है और दोनों मिलके रिशेड़ी में बेटके शेयर करने वाले थी दो फ्रेंड से दोनों के बीच में तीन चपातियां है दोनों मिलके शेयर करने वाले थे कि अभी रिसेस आएगी दोनों मिलके खाएंगे यूजुली जो होता है यूजुली जो होता वो यहानी करेंगे यूजुली यह होता जिसके इससे में तो आजा ले लो जल्दी बोडर्स को कभी इफिन दे के देख लो तो क्या होता होगा दोनों जरे वन एन हाफ वन एन हाफ चपाती रखेंगे अगर पापरली शेर की जाए तो दोनों जरे वन एन हाफ वन एन हाफ चपाती रखेंगे दोनों जरे तो दोनों जोने मिलके यह से करने वाले थे क्योंकि अभी यहां पर बेटे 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 पीछे से बात चल रही थी सुनाई भी दी थी वो दोनों गर्स अभी बात कर रही थी तो एक तरी दूसरे को बोला यार मैं आज टिफिन नहीं लाई हूँ तो दूसरे नेका कोई बात नहीं मैं लेके आई हूँ न पर उसमें शेयर करेंगे थोड़ी दब आप फिर उसने उससे पूशा आचा तू कितनी चपाती लाई है तीन लाई हूँ बाकि अंडरस्टूड है तीन लाई हूँ और रिसेस्टूड दोनों उससी टिफिन में शेयर करेंगे मतलब दोनों को डेड़ डेड़ चपाती यानि वन और आफ वन और आफ मिलेगी मीन वाले इतने में तीसरी फ्रेंड ने सुना और उसमें बोला टिफिन तो में भी नहीं लाई हूँ पहले जब दो में डिवाइड हो रही थी वन पैंट फाई एन वन पैंट फाई मिल रही थी डेड़ डेड़ चपाती मिल रही थी वन और आफ और आफ मिल रही थी लेकिन तीसरी के आने से एक एक हो गई मतलब दोनों की कितनी कितनी कम हुई हाफ हाफ कम हुई अब मेंठ पाइ्ट में आने वाला हुए जो पाइ्ट समझाना है वो अब चुरू होगा दोनों की कम कितनी कितनी हुई हाफ हाफ अच्छा उनका शेहरी निशू क्या थह? और पार्टर्स था पहले के दोनों फ्रेंड्स का शेरी रेशो क्या था एक्वल था फ्यूचर में नए के आने से उनका जो कम हुआ वो भी एक्वली कम हुआ मतर्स सेक्रिबाइस उसी रेशो में किया दो बाते समझाने वाना हूँ यह दूसरी बात पहली बात उसमें चल रही है अभी रिपीट कर रहा हूँ नए पार्टर के आने से ओल्ड पार्टर की आधी आधी जपाती कम हो गई मतर्ब इक्वली कम हुई और उनका ओल्ड रेशो क्या था तो अगर टोटल में से उसको भी दे दिया जाए जो बच्चेगा अगर उसको सामने रखकर देखोंगे तो उनका जो रेशो कम हुआ है वो उसी रेशो में हुआ है जो उनका ओल्ड रेशो था मतलब दोनों ने ओल्ड रेशो में नए पार्टर के लिए सेक्रिफाइस किया है उनका रेशो एक्वल था तो उन दोनों ने नए के लिए एक्वली सेक्रिफाइस किया क्लियर है अच्छा ए और बी का रेशो पेले इक्वल था, अब तीनों का तो इक्वल है, पर A, B का अभी भी इक्वल ही है, पहले A और B का रेशो इक्वल था, दोनों को डेड़ डेड़ चपाती मिल रही थी, अब तीनों को एक इक चपाती मिलेगी, पर अभी भी देखा जा तो A और B का रेशो इक्वल ही चल रहा है, य रेशो वही है, तो अब आया में पाइंट पे, कभी-कभी कॉश्चन में ये दिया रहता है, कि ओल्ड पार्ट अपना रेशो वेसा ही रखेंगे जैसा था, ओल्ड पार्ट अपने रेशो को चेंज नहीं करेंगे, है न, नहीं करेंगे मतलब ये जो मेथड अभी चल रही थी, दो इन में से कोई भी मेथड लगा लगा लो, जैसे यहाँ पे देख लो, पहले A और B का रेशो क्या था, नहीं, P क्योंसर इस कोईश्चे में, PQR का पहले रेशो क्या था, 3, 2, 1 था, और अभी उनका रेशो, PQR का रेशो क्या आया है, 15, 10, 5, अभी रेशो क्या आया है, 15, 10, 5, 15, 10, 5 को रख कर देखो, उसको जड़ा अलग कर कर के देखो, 15, 10, 5, 5 से डिवीजिबल है, तो P और Q और R को सामने रख कर देखो, तो उसका रेशो क्या था, बिट्वेन P, QR सेम ही चल रहा है, बिभी, अगर पिष्टे कोश्चन में जाओंगे, एग्जाम पर बन में जाओंगे, तो A और B का ओल रेशो 3, 2 था, A, B, C का न्यूरेशो 9, 6, 5 था, तो A और B का क्या था, 9, 6, 6 मतलब 3, 2, वही का वही रहा, तो इसका मतलब, जब नए पार्टर को कितना देना है, कौन कितना देगा, अगर इससा नहीं दिया है, तो इस मेतर से, जिस मेतर से अभी हमने कोश्चन साल किया, इससे दो बाते सामने आती है, उनका जो ओल रेशो था, नए में भी उतना ही रह जाता है, बिट्विन ओल पार्टर्स, एक, दूसरा, उनका सेक्रिफाइसिंग भी उतना ही आता है, दूसरी बात क्या, सेक्रिफाइसिंग भी उतना ही आता है, जैसे अभी उनको चपाती, दोनों को डेड़ डेड़ खानी थी, वन एन हाफ, वन एन हाफ खानी थी, पर तीसरे फ्रेंड के आने से, एक, एक, खाएंगे तीनों, तो दोनों ने कितनी कितनी सेक्रिफाइस की, हाफ आफ मतर्व एक्कोली सेक्रिफाइस की, जो उनका रेशो था, उसी रेशो में सेक्रिफाइस हुआ, यहाँ पर भी किसी भी कोश्चन में देखोंगे, कि उन्होंने कितना सेक्रिफाइस किया, तो जो sacrifice किया है वो उनके बिच में वो ratio वही है जो old वाला था जैसे इस वाले question में second example में second example में देखो तीनों ने कितना कितना surrender किया था याने sacrifice किया था 6 by 42, 4 by 42, 2 by 42 यह उने sacrifice किया था 6 by 42, 4 by 42, 2 by 42 याने 6, 4, 2 divide करके देखे तो 3, 2, 1 10 ने 3, 2, 1 में sacrifice किया है पिछले वाले में भी जाओ तो आप में भी जो उनका all ratio वही sacrificing है पिछले वाले question में भी हमने जब निकाला था sacrificing तो वही आ रहा था क्या रहा था पिछले वाले में देखो उनका sacrificing क्या था 3 by 20, 2 by 20, 3 to 2 तो पूरी पार्ट का conclusion फिर से समझ लो जब नया पार्टर फर्म में इंटर हो रहा हो और ये नहीं पताया हो कि ओल्ड पार्टर में से कौन कितना उसको देगा मत्तर दोनों उसी ratio में sacrifice करेंगे जो उनका old ratio है एक दूसरा future में भी उनका वैसा ही ratio बना रहेगा जैसा पहले था प्योंकि जिस ratio में sacrifice कर रहे है जो old ratio है उसी ratio में sacrifice करेंगे तो बच्चे का भी तो उसी ratio में न अगर दो पार्टर के पास equal equal amount हो दोनों equal equal amount किसी को दे दे तो जो बचेगा वो भी तो equal equal बचेगा दो पार्टर के पास three to two में amount हो किसी नए पार्टर को three to two में कुश कुश amount निकाल के दे दे तो दोने के पास जो बचेगा three to two में ही तो बचेगा ठीक है clear सभी को तो दूसरा exam पर लेंगे एक छोटा सा नया प्रेंट कवर करेंगे तो जान दे कि सुनिएगा अगला एक्जाम पर समझा रहा हूँ दो फ्रेंड है आपस पर बात कर रहे थे तो एक फ्रेंड ने दूसरे से का कि आज मैं तो टिफिन नहीं लाया तो दूसरे ने का यार मैं भी नहीं लाया हूँ अगर तुम नहीं लाये मैं लाता हूँ मैं लाता हूँ तुम नहीं लाता हूँ तो हम आपस में एक टिफिन में कहीं बार शेयर कर लेते हैं पर आज तो यह होगा, अपन दोनों ही नहीं लाएं, वो सामनी दोनों बेठे हुए तो इन्होंने यही से मिर से बात भी कर ली बोले सर दोनों टिफिनी लाएं, हमारा रिसेस में क्या होगा मेरे कोई बात नहीं तरीका बता देता हूँ प्लीज बिटा, तो मैंने इससे पूचा मैं ठीक है भई, अभी तो अरिसेस होने में टाई में एक गंटा बाकी है अभी तो एक तरीका हो सकता है, कचोरियां बोलवा ले, दोनों ने का यस सर, तो मैंने का ठीक है तेन नुपीस की एक कचोरिये, जो केस में मत लेना, समझने की कोशिश करना, पाइंट को समझो दोनों ने का कि यस सर, हमको कचोरियां बोलवा दो, तो भी हमारा काम हो जाएगा रिसेस का मैं एक ठीक है टेन रुपीस के एक कचोरिये पैसे दे दो जितनी कचोरियां बलवानी है तो उन्होंने आपस में डिसाइड कर लिया दोनों में से जो मोटू है अब वो को ने हो तुम देख लो भाई यह में नहीं बता हुआ यह सेकंड बर सेकंड बेंची दर से दोनों एक डिसे लिए एक सेटी नहीं करेंगे दोनों नहीं कर रहा है एक सेट तो बैटा जल्दी से टापिक बे आ जाओ तो दोनों ने मिलके बला येस से हमको कचोरियं बलवा दो दोनों ने मिलके डिसाइड किया जो अंश है और अंश है और अंश है और वो गर्विट पढ़ी जैन तो अंच ने कहा अंच ने कहा कि मेरे देखो भए मेरे मेरे हिसाब से डाइट के साब से तीन से कम तो मैं तीन खाता हूं तो ठीक है फिर आदी एक चपाती कम खाता हूं दिल तो तीन कचोरियां अंच खाएगा ये डिसाइड हुआ है दो कचोरियां कर भिट खाएगा ये डिसाइड हुआ है तो पांच चापन, मैंने का मैंको 50 रुपीस देदो, मैं बलवा देता हूँ इन्हों ने मैंको 50 रुपीस देदी हैं, मैं अभी एरेसेज तक पांच कचुरिया बलवाके इनको दे दूँगा छी, ये लोग मिलके जब बेटेंगे, तो बाटेचर उसमें से तीन कचुरिया किसको लेनी है, अंच को, तो दो किसको लेनी है, गारेपित को लेनी है, है न, अब ये पूरी क्लास चलते जोते, बीच में ऐसी सालेंटली, कब हम लोगों के बीच में बात हो गई, जब मैं से बोल भी दिया था, पेसे भी दे दिये, मैं अभी बाहर गया था, देखे भी आ गया, वो आ जाएगी अभी पांच कचुरिय रिसिस तक, तो जब ये पूरी बात तुम सब को बताई, तो इतने में पड़ोसी ने, अनिकेट ने इन दोनों को डाटा, बोले क्या यार जब तुम देई रहते, जब तुमको मालू का तो मेरे से पूछ तो लेते, मेरे से पूछ तो लेते, कि भाई क्या करना है, तो मैं आपको ये बोलता भी है, टिफिन तो में भी नहीं रहा, मेरे भी पेसे ले लो, एकट भी बोला लो, सर आप कुछ हो सकता है क्या, भाई आप कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि बार बार कोई नहीं जा सकता, तो समझते रहना समझते रहना तो अनिकेस को भी उसमें जॉइन होना था वो भी पेसे दे देता पर अब नहीं हुआ ऐसा तो प्रैक्टिकल होके सोचो दोनों उस तीसरे फ्रेंड को तो जोड़ेंगी ऐसे छोड़ना तो उसको भी नहीं है तो अब ये क्या करेंगे उन पांच कचोरी में से ही उसको भी खिलाएंगे ठीके तो अन्च ने कहा कि देखो वे कम तो पड़ेगी मेरे आने से फिर भी ठीके में को एक कचोरी खिला देना मेरा काम हो जाएगा तो तीन केस लेने वाला हूँ एक एक करके पहला केस अन्च ने का ठीके में तीन खाने वाला था में दो ही खालूँगा एक तू खाल लेना मेरे इसमें से लेकिन अन्च ने का लेकिन लेकिन भाई में कामर्स का स्टुडेंट हूँ या कोई दोस्तियारी नहीं चलती विजनेस में बिजनेस में जब दोस्ती आ रहे आती हूं सबसे बिजनेस को बंद करना शुरू कर देना चाहिए बस कहीं दिन उतारे लग जाएंगे बिजनेस गरका इब पाइस है गर की दोस्ती आ रही घर की सब सब घर पे देखे के दुकार पे आयो तो पेषसे चलेंगे आपे तो एक कचोरी तो दे दूँगा लेकिन 10 रुपे देने पड़ेंगे ने अभी 10 रुपे अभी 10 रुपे थोड़े दे में 20 कर देंगे अपको तो अनिकेज 10 रुपे देगा और बदले में उसे एक कचोरी मिलेगी पहला कुश्चन अनिकेज के जब एक कचोरी मिलेगी पहला कुश्चन तो कम किसकी होगी जो अनिकेज दस रुपे लाएगा वो किसको दिये जाएगे अन्च को दिये जाएगे अन्च ने सिक्रिपाइज क्या उसको देंगे हलाएं कि यह वाला कंसे बहुत देर से लेने वालों दो तीन तीन दिन बार पर ठीक है बच्चों ने बता दिया तो उनको रिप्लाइ देना था दे दिया जो अनिकेद दस्रिपर लाकर देगा वो अंच को दे दी जाएंगे क्योंकि उसने सेक्रिवाइस किया है और कचोरी भी उसी की कम होगी कचोरी दोनों की कम नहीं होगी सिर्व अंच की कम होगी तो अब जो कचोरिया आएगी उसमें अंच को कितनी मिलेगी तो गर्भित को कितनी मिलेगी तो अनिकेद को कितनी मिलेगी तो न्यू रेशो हो गया तो कम किस में से किया अंच में से ये मेन है case 2 अगर गरबिद बोलता अंच बोलता सिर्फ तीन तो खा रहा हूं मैं उसमें से भी तू क्या case 2 तो गरबिद ने भाला नहीं भाई तू मत दे तू तो तीनी खा मैं दे दूंगा एक तो एक एक जो है न वो गर्वित देदेगा तो जो अनिकेट 10 रुपे लाएगा वो किसको मिलेगा गर्वित को और गर्वित में से एक कचोरी कम होगी तो फ्यूचर में जब पांच आएगी तो अन्च को कितनी मिलेगी तो गर्वित को तो अनिकेट को तो 3-1-1 का रेशियो हो जाएगा तो अनिकेट याने न्यू पार्टर उसका शेयर किसमे से कम किया यह दूसरा केस हो गया मैंने कहा था तीन केस लोगा तीन नहीं चार लेने वाला हूँ तीसरा केस सुलो तीसरा दोनों ने कहा कि नहीं अपन दोनों आधी-आधी कचोरी कम खा लेगे तो अनिकेट जो 10 रुपे देगा वो अंश को मिलेंगे कि गर्वित को मिलेंगे दोनों को 5-5 रुपे दे देंगे और दोनों के आधी-आधी कचोरी कम कर देंगे और अगर ऐसा किया तो जब आएगे पांच कचोरिया, तो अंश को कितनी मिलेगी, तो गर्वित को, टेर, वन एन हाफ, तो अनिकेज को, एक मिलेगी, ये तीनों के सब को समझ में आ गए, उल्जाने वाला तो तीस चोथा केस है, इन दोनों ने मिलके कहा था, जब बात चल रही थी, तो जब इनको ये बोलने लगया, गुसे में, और यार तुम समझते हैं नहीं, मेरे से भी तो पूछ लेते, दोनों को दिखा कि भिया, गर्वरी होने वाली है, जादा नाराजी हो, इसके पहले ही दोनों ने एक साथ बोल में, मैं पहले भी मना कर रहा था, जो चुप रहे न, मिल जाएगी ने तरह को, पैसे दे देना, बस इतनी बात हुई है, अंच देगा की गर्विश, देगा की आदी-आदी देंगे, ऐसी कोई बात नहीं हुई, क्योंकि क्लास चल लेग, क्लास की भीज में इतनी डिटिल म बात नहीं कर सकते थे, वो जबर जस्ती गुस्सा हो रहा था, उसको चुप चाप, वहीं चुप, पैसे 10 रुपे देना, ले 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 ले, तो बात में पांच कचोरी आई, मैंने देन से कोई बात दी के नि मैंने तो आज जो आई थी वेसा का वेसा पैकेट दे दिया, प फालतु एक के बोलने से तीनों को डाट पर जाएगी, वहां तो फालतु में वो होता, इसने वहां पे उसको चुप करवाना था, पर अब कौन कमका है, क्योंकि अंच तो बोला है, मैं तो तीन ही खाऊ, गर्वित बोला है, मैं तो कम नहीं करूँ, मैं को बहुत बहुत मेर तो बात चल रही थी, कि अब जब जब टीनों जाने बैट कर डिसाइड कर रहे थे, लड़ाई चल रही थी, तीनों के बीच में दोनों बहुत भी आप बोल जा रही था पर मैं तो कम नहीं करूं, मैं तो नहीं करूं, तो रूल के हिसाब से, अब इसकेल निकलेगा, एक तो पहले देखें कितनी भरी है 3ज़ 2 है ना तो उस कचोरी को 3 to 2 के रेश्यो में डिवाइड करेंगे कचोरी पे रखे 3 to 2 में डिवाइड करेंगे 3 to 2 में डिवाइड करेंगे तो 3 फिब्ट जो है वो A युए देदेगा 2 फिब्ट जो है बी दे देगा एगरी तो इसका मतलब हुआ पहले तो जितना शेयर देना है नए पार्टनर को उसमें 350 कितना है 250 कितना है कैलकुलेट करेंगे और वो उतना उतना A और B में माइनस कर देंगे क्या एगरी हो क्या एगरी हो तो मिस हाँ बिटा नहीं नहीं ऐसा नहीं बोलाता आपने ये बोलाता जैसे कोई एगरीमेंट शाइड नहीं कहते जो गवर्मेंट के रूजे साथ से इपलाया दे रहा हूँ गारवेत एक कोश्चन कर रहा है जरा त्यान देंके सुनो बस लाज खतम कर रहा हूँ एक बड़क लिए तो इसमें कोश्चन किया सरा आपने तो ये कहा था कि डिसाइड ना हो तो इक कोल भाई मैंने ये कहा था पहले कि अगर एगरीमेंट नहीं है तो बिट्विन ए और बी जो रेशो है वो इक कोल माना जाएगा नए पार्टर को कोन कितना देगा ये तुरी बोला था उसके बार में कुछ और बोला था वो भी बताने वाला हूँ अगर पार्टर की बीच का शेर रेशो डिसाइड नहीं हुआ हो तो क्या माना जाएगा एक और दूसरी बात ये समझाई थी कि मैं जब नए पार्टर आता है उसको जो भी शेर मिलना है अगर डिसाइड नहीं हुआ हो कि कौन कितना देगा तो जो उनका ओल रेशो चला आ रहा है उस रेशो में दोनों जने देगी तो वही अभी भी बोला मैंने कि र्द कि नए पार्ट्र को एक कचोरी देनी है और दोनों ने डिसाइड ही नहीं किया तो कौन देगा आपने इसके में कितनी देगा तो 3 साट्र करेज़ो है तो कचोरी को 3 साट्र में दिवाइड करेंगे उतनी उतनी देगे अब याद आ रहा है तो तो main point जो समझाया, वो ये समझाया कि अगर कभी ऐसा दिया हो कि नए partner को दोनों में से कौन कितना ऐसा देगा all में से कौन कितना देगा तो उतना उतना उनके ratio में minus कर देंगे जो बचेगा, वो उनका new ratio हो जाएगा अब इस basis पर हम एक example करेंगे पर रिसेस के बाद, दस पर की रिसेस है तो एक example लिखिये Example number 3 He and if are partners with sharing ratio of 3 2 4 2 2 they admitted 2 G for 1 5 share they admitted to G for 1 50 share E Remain his share Remain his share E अपना ratio वेसा ही रखेगा जैसा था वो अपने ratio में चेंज नहीं करेगा Calculate new sharing ratio करें, करके बता हूँ तो सुनिएगा, तो यहाँ पर यहाँ पर यह रिकाए कि E जो है, वो अपने share को change नहीं करेगा, इसका मतलब की E जो है, वो G को share नहीं देगा, अगर E जी को share नहीं देगा तो पिर कों देगा? A और D और F D और F देगे और D का ratio 3 है पूरा ध्यानी दर बेटा अब सब का focus यहाँ आपस में कोई बात करता हूँ नहीं देखे अब यहाँ पर G को जो share देगा, वो D और F देगे D का share 3 है तो F का 2 है तो D और F 3 है का ratio में देगा आगे जो अब बोल रहा हूँ, यह main point है यहाँ बच्चे बहुत उलचते है अभी क्या बोला, पहले सुन लो E share नहीं देगा यह identity बोला है कैसे बोला है? बोला कि भी आप वो अपने share को change नहीं करेगा E नहीं तो बोला कि मैं तो जितने percent profit लेता हूँ विजनेस में तो उत्ती ही लूँगा मैं अपने share को कम नहीं करने वाला हूँ तो इसका मतलब E G को share नहीं देगा अगर E नहीं देगा तो देगा कौन? D और F और D का ratio 3 है और F का ratio 2 है मतलब D और F 3 to 2 के ratio में देगे इसके आगे जो बोलनों बच्चे वहाँ बहुत ज़्यादा उलचते हैं तो यह कि अगर देखा जाए कि D का old ratio क्या है तो D का old ratio 3 upon 9 है जबकि D, G को जो share देगा वो 3 upon 5 देगा D का old ratio क्या है? अभी तक D का sharing ratio क्या है? 3 upon 9 जबकि D, G को जो share देगा वो 3 upon 5 देगा 3 upon 5 शेर निकाल के देगा ऐसे ही F का old ratio क्या है? 2 upon 9 जबकि F, G को जो share देगा वो 2 fifth of his share देगा 2 fifth of his share तो कैसे करेंगे? तो यह देखते हैं तो यहाँ पे सिर्फ 1st में तरी लगेगी सेकर नहीं लगेगी इस कोश में सिर्फ 1st में तरी लगेगी क्योंकि कौन कितना देगा? यह decide हो चुका है E नहीं देगा रेमेनिंग पार्टर देगे यहाने सब के सहब नहीं देगे ओल रेच्व में नहीं देगे यह decide हो चुका है तो यहाँ पे सेकर मेतर 1 माइनस अरी मेतर नहीं लग पाएगी तो दी सेक्रिफाइड इक्वर्ड टू जी को चाहिए वन फिम्त और की देगा उसमें थ्री भाई पाई तो दी और ए थ्री इस्टू तू में देगे तो यह आएगा थ्री अपाउंट पंड़ी फाई ठीके बटा पक्का अर्गून पक्का अभी लोगों किलियर केश्यों के पीछे टोए बटा किलियर एप सेक्रिफाइड इक्वर्ड टू कोई बताओ वन वाई फाई इंटू टू वाई फाई याने कितना टू बाई टू बटूटिवाई तो टी कितना देगा और एफ कितना देगा यह आगया एगरीट फिर देखो आगे उसके बाद इस न्यू शेर इक्वर्ड टू टी का ओल इश्यों क्या था थी बाई नाई था नागी थी बाई फाई थी बाई फाई तो सेक्रिफाइड करें लेकिन साथ तो थी बाई नाई उसका रही हो माईनस डी ने कितना सेक्रिफाइड किया थी बाई 25 तो क्या बच्चे का निकालके बताओ माईनस करके बताओ वैसे LCS लो नाई नाई और ठीफाई का LCS 925 के टेबल में आता नहीं है और 25 में 9 नहीं आता उसकी टेबल में तो LCM क्या लेना है तो मैंने इसलिए मैंने का कि बच्चे यहीं उलचते हैं मैंने इसलिए हाईलाइट किया था उस बात को तो सुन लेना वापस से एक बार मिस्टेक वहाँ ही होगी तो सुन लो जो कोशन पूशा बड़ा D का ओल्डेश हो तो 3x9 नहीं था ना D आज तक शेयर कितना लेता था तो D आज तक 342 में लेता था मतब 3x9 लेता था है ना ना कि 3x5 लेता था अच्छा D ने G को जो शेयर दिया वो 3x25 दिया है तो 3x9 में से 3x25 माइनस होगा तो एगरी हो एगरी हो बटा यू तो आज तक D को शेयर कितना मिलता था 3x9 मिलता था कि 3x5 मिलता था 3x9 मिलता था क्योंकि जो भी है आज तक इतने एर से जो प्राफिट डिवाइड हुआ उसके D E F तीनों को मिला जब D E F तीनों को मिला तो D को कितना मिला 3x9 मिला ना कि 3x5 मिला तो आज तक उसका रिश्व 3x9 था और अब जब D G को शेयर दे रहा है तो वो कितना दे रहा है 3x25 तो 3x9 में से 3x25 माइनस होगा और जो बचलेगा वो उसका नियू रिश्व होगा तो फिर वो 3x5 क्या था वो भी समझ रहो 3x5 तो सेक्रिफाइसिंग रिश्व था D and F 3x2 के रिश्व में G को शेयर देंगे याने 3x2 जो उनका रिश्व है वो तो सेक्रिफाइसिंग रिश्व है जबकि नियू रिश्व कैसे निकलता है ओल्ड में से सेक्रिफाइसिंग माइनस करके एगरीट तो 3x9 में से 3x25 माइनस करो पहले यह बताओ LCM LCM या तो नहीं लेने आए मैंने यह कह था 9x25 दोनों एक दुसे टेबल में आते हैं तो जो बिगेंस टे वो ले लो दोनों एक दुसे टेबल में नहीं आतो तो दो लो मॉटिप्लाइक करके ले सकते हैं है न तो कितना लूँ 225 ले लिया वैसे एक और तरीका पर उसे बच्चे उलचते हैं तो इससे वो नहीं बता रहा हूं एक और तरीका सुन लो 9 और 25 में biggest कोन सा है 9 फोकस मेरे उपर LCM की बात चल रही है तो सुनना अगर 9 और 25 दोनों एक दूसरे की टेबल में आते हो तो जो biggest वो LCM में ले लेंगे अगर दूनों एक दूसरी की टेबल में नहीं आते हो जैसा कि यहां हो भी रहा है या 9 की टेबल में 25 नहीं आता है 25 के टेबल में 9 नहीं आता है तो उस case में 2 method होती है एक तो simple वाली सुनलो दोनों को multiply कर लो वो LCM हो गया 9 into 25, 225 यह LCM में लग दिया एक तो ही है पर एक और होती है अगर वो आ जाए तो बहुत अच्छी बात है इस ही हो जाएगा तो रहा तो दूसरा यह है कि दोनों में biggest कौन सा है 25 तो 25 तो 9 की टेबल में खैन नहीं आता है 25 into 2 25 into 2 25 into 2 75, 75, 90 पैन आता है 100 आता है 125 आता है 150 आता है 175 आता है 200 आता है क्या कर क्या हूं समझा रहा है 25 की टेबल में चला रहा हूं 225 आता है फिलाल तो कौन सी लिए वापस 225 आ गया फिलाल आया हर बार नहीं होगा कहीं बार यह होगा कि 25 इंटू या 3 या 4 पे वहीं आखर रुख जाएंगा वह इतना ही कि डिवर में आता होगा तो वही लेंगे तो इतना बड़ा मॉन लेना नहीं पड़ेगा अभी तो अभी तो वही सेम ही आ रहा है हर बार नहीं होगा तो शोटी वेल्यू में कहीं बार LCA में आ जाएगी तो चलें हलेंगे LCA ऐसे नहीं निकालते हैं वो तो आपने बच्पन में सीखा है पर वो नहीं सीखा रहा हूँ तो सुनें 225 को 9 से डिवाइड किया अच्छा जब दोनों को मल्टिप्लाइ करके लिखाओ न तो आगे की इस्टेर आसान है वो सुन लेना जब दोनों को मल्टिप्लाइ किया तो आप एक इस्टेर बहुत सिंपल हो जाती है वो सुन लेना क्रास मल्टिप्लाई कर लो 25 को 3 से मल्टिप्लाई किया दोनों के numerator दोनों के denominator क्रास मल्टिप्लाई हो जाएंगे तो 25 इंटू 3 75 25 इंटू 3 माइनस 9 इंटू 3 27 तो क्या आएगा अब रहाते हैं 75 में से 27 माइनस करो 48 इंटू 2 25 अब ऐसे ही सेकन आगे D और E E is new share equal to तो E का all ratio क्या था? 4 by 9 और E ने तो कुछ sacrifice ही नहीं किया E ने तो कुछ sacrifice ही नहीं किया तो एक ख़र ratio वही कभा ही रगा तो यही old था यही नहीं new रहेगा तो इसको यही रहने दिया भी अभी नहीं करेंगे denominator सेम अभी नहीं करेंगे क्योंकि पहले सबके denominator आजाए फिर सबसे biggest कौन सा वो दिखना पड़ेगा तो अगला है एक एस न्यू शेयर एकोल टू एकोल टू अने क्या था क्या था 50 माइनस 9 इंटू 2 18 तो क्या आएगा 32 अपन 225 उसके बाद में जी शेयर तो जी का शेयर तो पहले से माल में हमको 1 पाइफाई अब सुनिये गा अब दो जन्हों का डिनॉमिनेटर तो है 225 225 डी का और एफ का दो डिनॉमिनटर तो 225 225 यह लेकिन लेकिन एका डिनॉमिनटर क्या है 9 तो जी का डिनॉमिनटर क्या है 5 तो तीन तीन दिनॉमिन चल रहे हैं 5 9 225 तो सबसी कुन सा 225 अगर तीनों की टेबल में 225 आता हो तो 225 LLC लेंगे पार 225 9 की Table में नहीं आता 5 की Table में तो आता है नहीं 9 की Table में भी आता है 9 की Table में भी आजाएगा 225 और 5 की Table में भी आजाएगा तो denominator क्या ले लेंगे 225 ले लेंगे 225 divided by 5 225 225 divided by 5 45 into 45 upon 45 तो यह आग्या 45 into 1 45 upon 225 इधर G की केस में 4 upon 9 into 25 upon 25 तो हो जाएगा 100 upon 100 upon 225 ठीक तो सभी मिलाकर जो रेशो बनेगा न्यू शेरिंग एक अप पेले विश्यू क्या था 4 by 9 डिनामिनेटर कितना रखना है 225 तो 225 divided by 9 225 divided by 9 25 आएगा तो इंटू 25 upon 25 किया और G के केस में भी 25 225 रखना है डिनामिनेटर में 225 divided by 5 किया था 45 आएगा इससे जी में 45 से मिलिटाय हुआ हाँ बेटा इस बच्चे ने कोश्चन किया किसे तीन डिनामिनेटर ने 5, 9 और 225 वेसे तो बहुत सही चीज तो यह होती कि LCM निकालने आना चाहिए बस तो LCM निकालने रखना है तो और सोच नहीं है हाँ तो बता रहा हूं इसलिए तो वो नहीं आता है तो बता रहा हूं अगर तीनों में से कोई भी जो बिगे से 225 है 225 इटसेल 225 की टेबल में आता ही है अब 9 या 5 में से किसी 8 की टेबल में नहीं आता तो तो फिर 225 आलरी बड़ा figure होता है उसमें इंटू 2 करो 450 अगर 450 तीनों में आ जाए तो चलेगा ने तो इंटू 3 करके ने तो इंटू 4 करके ने तो इंटू 5 करके ऐसा करके लेना पड़ेगा और अगर ठीके ठीके वो ज्यादा एजी है यही तक रुखते है अपना चले तो फ थिनों करना ही पड़ेगा आपको सभी का डिनोमेटर हमेशा सेम करना पड़ेगा हमेशा है इंट तो नियू रिश्यो आ गया 48 इस्टू 100 इस्टू 32 इस्टू 45 यह किसी से डिवीजीबल है क्या यह किसी से डिवीजीबल नहीं है पक्ता तो यही फाइनल अंसर हो जाए का फिर यहां सबको किलियर यहां पर सेकर मेथर जो लगती है ने वन माइनस वाली वो नहीं लग पाएगी क्यों क्योंकि मैंने एक बात समझाई थी कि कौन कितना शेयर देगा अगर यह नहीं दिया है तो सभी लोग मिलके शेयर देंगे ओल रेशो में सेक्रिवाइज करेंगे वहां पर वन माइनस वाली मेथर भी लगा सकते हैं पर यहां पर ए नहीं देगा मतलब कि सभी लोग नहीं देंगे यह पक्का हो गया जब सब लोग नहीं देंगे या कोई कितना कोई कितना देगा तो वहां 1-2 मेंसर नहीं लगती है E नहीं देगा शेर तो वो नहीं लग पाएगी दूसरा अगर E नहीं दे रहा है तो इसका मतलब इसका मतलब D और F 4 by 9 और 2 by 9 दे नहीं पाएगे उनको थोड़ा ज़्यादा ही देना पड़े जैसे है एगरिट एगरिट चले तो हम लोग एक और एकजामपल लिख रहे हैं वो आप लोग पर रखे बताईए तो लिखिए एकजामपल नंबर बोलो भाई एकजामपल नंबर 4 नाम बताओ X and Y I are partner with sharing ratio of 5 to 4 they admitted to they admitted to Jay for one-fourth share he receives he receives he receives his share his share as one-third of he receives he receives one-third of his share he receives one-third of his share from X and two-third of his share from Y calculate new share calculate new share करके बताओ तो यहाँ पे question कैसे करेंगे सुनिएगा X एक्स सेक्री फाइड इक्वाइड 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 तू अब लाइड थार्ड में पड़ो इस साथ बोल रहा हो ना तो इसली गर पड़ी हो रही है यहाँ पे लिखा है थार्ड नाइड पड़ो हीर सीस one third of his share यहाँ पे हिश का मतर एकस ही की जेड़ है he receives one third of his share अच्छा ठीके जो लग एकस बोल रहा है तो जा सेंटेंस सुन लो he receives one third of his share from x होगा हिश का मतर एकस हो सकता है जेड़ होना चीना जेड़ होना चीना यहाँ पे हिश का मतर भी जेड़ ही है और ही का मतर भी जेड़ ही है तो जेड़ ने अपने share का one third एकसे लिया और जेड़ का share one fourth ही one fourth का one third एकसे लिया है उसने यानि कि x ने one fourth का one third sacrifice किया है तो clear है क्या बिटा सुन लो बिटा फिर सीज वन थड़ आप हिश शेर फ्राम एक्स तो यहाँ पे हिश का मत्र एक्स तो नहीं हो सुपता न जेड ये और जेड का शेर कितना है वन फोर्थ वन फोर्थ का वन थड़ कैसे निकालेंगे इंटू करेंगे और उतना शेर एक्स देगा एक्स सेक्रिफाइस करेगा एक्स सरंडर करेगा जो बोलो एगरीड तो कितना आएगा वन अपां ट्वेल आएगा है ना ठीक है फिर य सेक्रिफाइड इक्वाइड इक्वाइड टू y sacrificed equal to 1 by 4 into 2 by 3 क्या आएगा 2 by 12 तो यह आजा अब अगली से बताओ X new share equal to 5 by 9 पहले X का ratio क्या था 5 by 9 था पहले कितना था उसमें से कितना sacrifice हुआ 1 upon 12 तो क्या बचेगा 17 by 30 अब 9 और 12 का LCM क्या लोंगे बता दो 36 36 17 और 36 करो करो सोचो सोचो तो LCM क्या लेना है 9 की टेबल में 12 तो आता नहीं है 12 की टेबल में 9 नहीं आता तो या तो LCM 12 इंटू 9 करके ले लो नहीं लो तो दूसरा सुन लो 12 तूजा 24 9 की टेबल में नहीं आता है 12 त्री या 36 36 9 की टेबल में भी आता है 12 की टेबल में तो आता ही है तो 36 से बाद बन जाएगी चीटे बाद चलेगा बन जूरो एड लिया तो भी चलेगा तो 36 से डिवाइड़े बाद नाइन 4 4 इन्टू 5 4 इन्टू 5 20 माइनस 36 अपान 12 3 3 इन्टू 1 3 तो का आएगा 17 अपान 36 आएगा एग रियो अब जिन्होंने 108 गया वो उसके हसाब से भी वो भी सही है अब वही जलने देना थोड़ी दे लिए वाइस न्यू शेर इक्वल टू 4 अपान 9 माइनस आगे बताओ 2 बाए 12 तो एल्सें तो वही जलने ले लेते हैं अब 36 अपान 9 4 4 इंटू 4 16 माइनस 36 अपान 12 3 3 इंटू 2 6 आएगा 10 अपान 36 तीसरा को ने जेर से शेर इक्वल टू 1 अपान 4 इंटू 9 अपान 9 क्या आएगा 9 अपान 36 आएगा जा सभी एगरी हो इंटू 9 अपान 9 के लिए एगरी हो इंटू 9 अपान 9 के लिए एगरी हो तो पर सुझा आजा 9 अपान 9 कहा की आया 9 अपान 9 केसे आया मलूमे पक्ता ना अपान को क्लियर है ना तो New Sharing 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 Ratio इक्वल टू 17 इस्टू 10 इस्टू 9 और जिन्होंने 108 लिया उनका जो भी रेशो है उससों पर कटके काट रहा है काटके पर यहां ही पोचाओंगे तुम भी गूमकर आपटाप नहीं जहां तक कट रहा है वहां तक काटना पड़ता है पिलार तो हमारा 17, 10, 9 नहीं कटेगा और 10, 8 जो नहीं लिया था उनका कटेगा काटके पर उनको वह भी आई पोच जाएंगे एकरी क्या सब को समझ में आगया क्या सभी को समझ में आगया आगे सुनिये एक एक्जामपल और एक्जामपल नमबर और नमबाताओं एक्जामपलू एक्जामपल नमबर M, N, N, O और पार्टनर विद शेरि रलेशो 3च आपल एक्जामपल आगया 5च आपल एक्जामपल They admitted to M and O उसके बाद क्या आता है P admitted to P he receives he receives 1 by 7 from M and 2 by 5 from N calculate new sharing ratio करके बता है अब सुन लो नहीं नहीं अब सुनी लो अब सुन लो बेटा solution इसा लिखना चाहिए पिछली बार नहीं लिखा था लिखना चाहिए तो तो द्यान दे के सुनियेगा second line के end में पढ़ियेगा he अरे second line, third line नहीं he receives 1 7th from M पिछले कोशन और इस कोशन में डिफरेंट सुन लीजेगा पिछले कोशन में था he receives one third half his share आफ था यहाँ one seventh half नहीं है one seventh from है four के दोनों में तो पिछले कोशन में लिखा था he receives one third half his share जब आफ आ जाता है तो पहले multiply भी होता है और फिर minus होता है और from पिर सिर्फ minus ही होता है और यह बात थोड़ी दे बात वापस समझाओंगा इसी बात को फिर समझाओंगा ऐसा क्यों वो भी समझाओंगा पर पहले लिख लेते है पहले लिख लेते तो सुनिए तो इसमें multiply होना नहीं है sacrifice किसने कितना किया वो calculate करना नहीं है वो दिया हुआ है तो direct new ratio लेगा M new share equal to 3 अब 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 focus यहाँ पर पोई बात करता हुआ नहीं दिखेगा फिर फिर तो 3 divided by 3 divided by 10 M का old ratio 3 by 10 था M उसने sacrifice जो भी क्या हो और उसका आज तक जो share ratio था वो क्या था 3 by 10 था उसमें से 1 by 7 उसने दे दिया है तो क्या बचेगा बताओ क्या बचेगा बताओ 10 और 7 का LCM 70 और 10 इंटू 7 जब टाओ 10 इंटू 7 इंटू 7 की LCM यह है जब इसा है तो खास मंडिप्लाइ किया जा सकता है सो 7 तरी जब ट्वंटीवन माइनस 10 इंटू 1 10 तो क्या आएगा 11 अपान सेवंटी चा सभी लोग अगरी अपान सेवंट्य इंटू इंटू सेवंटू इंटू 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 इंट्यू 5 में 10 कोनों की डेबर में आता है तो तेन ले लेते हैं तेन और 5 में 10 LCM लेना बढ़ गा ना और 10 वाइब 10 1 1 इंटू 5 5 आएगा 5 माइनस 4 तेन अपार 10 वाइब 5 2 आया 2 इंटू 2 4 आया क्या agree estás पहले 10 इस 10 को इस 10 से डिवाइड किया वन आया 1 को 5 से multiply किया वह 5 रग दिया पिर इस 10 को इस 5 से डिवाइड किया 2 आया 2 को ओपरवाले 2 से multiply किया वो 4 रग दिया अब हरगन बोल रहा है इस लिए बी तो का था अगर डिनॉमिनेटर अलग अलगे तो पहले तो बिगेस्ट देख लो कुन सा है तो टेन और फाई में बिगेस्ट क्या है एन है अगर वो दोनों के टेबल में आता है तो ले लो तो टेन और फाई दोनों की टेबल में टेन आता है तो टेन ही लेंगे अगर नहीं आ रहा होता तो दोनों को मल्टिप्लाइ करके जो आता वो डेल सीम लेते हैं आगे अभी सोचते उत पर आएंगे पर अभी कर सकते हो पर एक क्यों कि हर बार नहीं हो पाता है इसलिए बात नहीं बता पाया जो तुम बोलो यहाँ फिट हो जाएगी प्रावलम यहाँ नहीं है प्रावलम ही कि क्या हर कोश्र में इसलिए कर पाएंगे नहीं तो फिर्म Será कि कब क्या करना नहीं है हर जंगह नहीं कर पाइए तब लिए पन यह गरलनें तो क्या यहाँ पर वन बाए 10 आ जाएगा उसके बाद तीसरा पार्टनर है O O's new share equal to O का O ने शुदा 2 by 10 2 by 10 ही रहेगा तो कि O ने कुछ भी सेक्रिफाई नहीं किया है उसके बाद में next पार्टनर है P P's share equal to P का share P को 1 by 7 मिला M से 2 by 5 मिला M से P का share कितना हो गया 1 by 7 एक से मिला 2 by 5 दूसरे मिला तो कितना हो गया तो अब यहां पर हमको LCM लेना पड़ेगा 7 और 5 का LCM 35 हो जाएगा 35 को 7 से डिवाइड किया 5 into 1 5 और प्लस का sign है 35 को 5 से डिवाइड किया 7 7 into 2 14 हाँ बड़ा मिरसे पूछे डाउट डिवाइड किया तो बड़ा उपर पड़ो 19 अपान अपान 35 और ओ का शेर तो 2 अपन तेन है अब तीन जनों का डिनॉमिनेटर तो तीन जनों का डिनॉमिनेटर तो 10 नहीं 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 पहले का 70 है बड़ा सुन लो ना फिर suggestion दे दे ना पिर सुन लो 70 है 10 है 10 है और 30 फाई है तो कितने डिनॉमिनेटर चल रहे है 3 चल रहे है 4 कहां चल रहे है 3 तेन दो बार है होता तो 70 10 और 30 फाई ये 3 डिनॉमिनेटर चल रहे है तीनों में biggest बताओ 70 तीनों की टेबल में आता है क्या अगर 70 तीनों की टेबल में आता तो 70 ले लेंगे, हम 70 कर देंगे सबको तो ये सेकर वाले में हम क्या करेंगे? इंटू 7 अपम 7 करेंगे तो क्या रहे जाएगा? 7 अपम 70 7 अपम 70 हो जाएगा इसमें इंटू क्या करना पड़ेगा? 7 अपम 7 तो 14 अपम 70 रहे जाएगा यहां पर क्या होगा? 2 अपम 2 तो इंटू 2 अपम 2 क्या तो यहां क्या रहे जाएगा? 38 अपम 70 अपम 70 हो जाएगा और पहला वाला तो 11 अपम 70 है 11 अपम 70 ही रहेगा? मैंने ऐसा कैसा लिग दिया? अब बताव न्यू रेश्यो क्या बनेगा? न्यू शेरिंग रेश्यो इक्वल तो 11 यह देखरो यहां पर न्यू रेश्यो क्या बनेगा? 11, 7, 14 और? 38 लिख दूँ 11 इस्टू? 7 7 इस्टू? 14 इस्टू? 38 और किसी से डिवीजिबल ही नहीं यही फाइनल अंसर हो जाएगा क्या सभी लोग एक्रीड? Yes, sir सभी लोग एक्रीड? Yes, sir अब सोचू की कॉंफिडेंस आ रहा है यहाँ एक्जामपल नमबर 5 यह आज का लाश्ट एक्जामपल 6 से क्या? 6 से क्या? तो लिखे लिखे नम बताँ नहीं एक्राजेड हो गया एक्राजेड हो गया नहीं ए बी वो तो पहली लेन में हो गया था पहले एक्जामपल में ए ए ए उडेर प्थी सर्य कर्फट वे सिर्च विड्य को प्कार्फ ए ड्यक्र प्क्यों के बद Review आजिसका तूस हलिसो मेजान आजिए भदी रस दित आजिसे और यहें रस यह रगल की तूस, आजिसक फारे दाaben कि धूज़, गरेके सीचनunta घंसका फ़ी कि आजिए,यायायायायर। he receives one-third of his share from G and अन्रफट और अरफ आ पर अश्रफ्ट and uh and 2 upon 15 15 and 2 upon 15 from from s calculate new sharing ratio मेरी बास सुन लो रिसेस होने वाली है तो कोशन आधे में रह जाएगा अगली सेक्शन में नया बच्चे आएंगे मैनेद मेठार को जीआएंगे का टाइम दी आएंगे बादा एक मेर्ट ले सुन लेना नो ऍसके पहले के दो एक्जामपल उसमें पहला वाला एक्जांपल जो था मतब एक्जांपल फूर उसमें आफ आया था आफ इशेर लेकिन एक्जांपल figh में फ्राम आया था आफ वाले में पहले सेक्रिफाइड निकाला मतलब मल्टिप्लाइग किया फिर माइनस किया फ्राम वाले में हमने सेक्रिफाइड नहीं निकाला मतलब मल्टिप्लाइग नहीं किया डारेक्ट माइनस किया लेकिन यहां पर दोनों है तो एक मल्टिप्लाइ होगा भी और एक नहीं भी होगा और माइनस तो दो नहीं होने तो आफ किस केस में दिया हुआ है जी के इसमें He receives one third half his share from जी तो जी सेक्ट्री सेक्ट्री फाइड इक्वाल टू वन अपान फाइड इंटू वन अपान त्री 1 अपान 15 तो जी दे देगा दूसरा एश सेक्रीपाइड इक्वाल टू यह फ्राण दिया हुआ है मुल्टिप्लाइ करना नहीं है बस डाइड दिया हुआ है केल्प्रेट करके 2 अपान फाइड फ्राण वोला है मतलब यह आल लेडी कितना से किरना हो दे दिया निकाल के अब नियू रेशियो निकालेंगे जी नियू शेयर एक पॉड़ा की सब नहां में जो चलता वही चलेगा अब कुछ नया में कितना लेको फोर अपान कोई बताओ फोर अपान वार अपान कोई को पताओ टुएल बड़ा शिप्टिन जाहा से आया माइननस 1 अपान फिप्टिन तो L-CM क्या लेना पड़ेगा L-CM सिक्स्टि May काम हो जायगा हमने L-CM सिक्स्टि ले लेते हैं L-CM सिक्स्टि ले लिया है तो यह हो जाएगा 60 को 12 से डिवाइड किया 5, 5 को 4 से मल्टिप्लाई किया तो 20, 60 को 12 से डिवाइड किया 5, 5 को 4 से मल्टिप्लाई किया 20, minus, 60 को 15 से डिवाइड किया 4, 4 को 1 से मल्टिप्लाई किया 4 तो अंसर आएगा 16 upon 60 next day S S new share equal to 3 upon 12 minus 2 upon 15 LCM यहाँ भी 60 ले लेते हैं तो कितना आएगा 15 minus 8 तो आएगा 7 upon 60 तीसरा partner T T new share equal to T का तो 5 at 12 का 5 at 12 ही रहेगा उसमें कुछ सेक्रिवाइज नहीं किया है नहा कोना आया था C C share equal to C का तो share portion में दिया हुआ है 1 by 5 अब दो जनों का denominator तो है 60 एक का है 12 एक का है 5 5 है 60 है तो 60 तीनों में बन जाएगा into 5 upon 5 क्या आएगा 25 upon 60 और C वाले में C में किसे मलता होगा 12 upon 12 क्या बनेगा 12 upon 60 तो यह new ratio आच चुका है यह new ratio आच चुका है तो लिखेंगे कैसे वो लिख लेते हैं न्यू शेरिंग रेशो पर बताओ 16 इस्टू सेवान इस्टू 25 इस्टू 12 अभी किसे देडिवीजिबल तो है नहीं यही final answer हो जाएगा एगरीट जो एस वाला केस था ना उसमें क्या दिया था टू वार 15 फ्राम एस टू वार 15 आफ एस नहीं टू वार 15 आप हिज नहीं आफ नहीं है फ्राम है तो आरेट मर्टिबलाई करके दे दिया है एगरीट अब तो clear है अब सब लोग सुनो अब यह पूरे जितने भी पाइंट जिनको समझ में आ गए हो तो आप लोग admission of a partner इस chapter के अंदर शुरुआत में exercise दियो हुई है जिसका heading है calculation of new ratio वहाँ से new ratio calculate कीजिएगा new ratio calculate करना सीख लेना एगरीट का सबी लोग एगरीट new profit ratio and sacrificing ratio यह वाला heading आप लोग करके आना तो एक बात जिरा ध्यान देके सुनो last point 1 एक रहे गया है जिरा ध्यान देके सुनो मैं practice नहीं करवा रहा हूँ सिर्फ एक concept समझा के छोड़ रहा हूँ question नहीं करवा रहा हूँ सुनिएगा अगर किसी परसन का old ratio और new ratio दिया हूँ जिरा ध्यान देके सुनना एक नहीं कंसेट समझाऊँगा last point 2 मिनट 3 मिनट रह गये है 2 मिनट ही रह गये है ध्यान दे सुनना अगर old ratio में से new ratio minus किया जाए और जो भी ratio आ रहा है मान लो वो minus में आ रहा है old minus new किया और वो ratio जो आया वो minus में आया तो इसका मतलब old बड़ा था कि new बड़ा था new बड़ा था old minus new अगर new बड़ा था तभी तो minus नाया तो इसका मतलब जिस परसन का ratio calculate कर रहा है उसका ratio घटा नहीं है बन गया है तो जो आ रहा है वो उसका gaining ratio है वो उसका अगर old minus new किया जाए और minus करके जो आ रहा है अगर वो plus में आ रहा है अगर वो plus में आ रहा है मतलब old ज्यादा था new कम है मतलब उसने sacrifice किया है तो सुनिएगा conclusion old minus new equal to अगर minus में आ है मतलब उसने गेन किया है, ब्लस में आए मतलब सेक्राइब, जड़ा एक बर इसी कोश्चन में एक बर समझ लेना, इसी कोश्चन में, कियो देखो, मैं कैल्कुलेशन कर रहा हूँ, कैल्कुलेशन आफ सेक्री पाइसिंग और गेनिक रेशो कैसे बता था? रेशो कैसे निकालते हैं, old minus new, अगर प्लस में आए तो, सेक्रीफाइब, अगर मैनस में आए तो, gaining, और लॉजिक पता ही दिया था, तो, G का old रेशो क्या था इस कोश्चन में? 3 upon 12 4 upon 12 G's old issue 4 upon 12 और G's new ratio 16 upon 60 जड़ा खरकी देखो तो क्या आ रहा है अज यह आज का last concept 4 upon 12 में से 60 LCM क्या ले लू LCM 60 4 upon 16 4 upon 16 4, नहीं, मैं को पूरा बता पिठा 20-16 तो क्या आएगा ? आपक Warm 16 की प्लस वड़े हैं कि मीनस में ? प्लस में contents भूग के प्लस में must दैं DR. ब्लस में out KIRBY ठीक है ? अशील इसे भाकी सब का भी निकाल लेएंगे a tomorrow अगर से क्वें निकाले हैं ज्द्ट आटे की से का मीनस निकालेगे ? और माइनर, नू, एंग्रियो, बागी कल टेकेंगे, आज आप लोग एडिमीशिना पार्टर, उसकी जो एक्सराइज दिया हुए, शुरू शुरू में न्यू शेन रेश्यो कैल्कुलेशन दिया हुआ है, तो न्यू रेश्यो भी निकाल कर आना, अगर सेक्रिफासिक कर सेक क्या जाना है, चेक्ट्यू!